आपको Apna Organic Bharat में स्वागत है। आज हम एक फूल वाले प्लांट गेंदा या marigold को हम कैसे लगाएं और कब लगाने का सीज़न होता है, उसके लिए कैसी मिट्टी होनी चाहिए, उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो जो marigold है, जो प्लांट है, ये हम साल में तीन बार इसका बीज को बुआई कर सकते हैं, जैसे फरवरी मार्च में और सितंबर अक्टूबर में में और जून जुलाई में। जो फरवरी मार्च है उसमें हम जो बीज की बुआई करेंगे उसका जो फूल है हमें गर्मियों में प्राप्त होगा, और जो जून जुलाई में करेंगे उसका फूल है हमें बरसात में मिल सकता है, और जो सितंबर अक्टूबर में करेंगे सितंबर अक्टूबर का फूल हमें सर्दियों में मिल जाएगा। तो ऐसे अब इसको वैसे तो बीज को किसी समय बोया जा सकता है, लेकिन इसकी तीन है सीज़न में, जैसे खरीफ है, रबी है, तो ऐसे इसकी हम तीन सीज़न में इसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये फूल है, gainde k fool को बुआई करना बहुत आसान है। इसको आप, इसके अंदर बीज होते हैं, और अगर ये बीज आपको जैसे इसको उठाकर ये काले मिलेंगे, ऐसे ये, ये जब ये, ये काले हो जाएंगे, ब्लैक कलर के हो जाएंगे, तो इसके अंदर बीज पड़ जाता है। फिर इनको निकाल ले, और निकालने के बाद इनको आप अपने इसमें रख दे, धूप इसमें छाया में सुखाएं, धूप में ना सुखाएं, छाया में सुखा के जब सूख जाए, जब अपने आप इसको स्टोर करके रख ले, जब ज़रूरत हो आप इसको बीज को बुआई कर सकते हैं। और फिर इसका बीज बुआई करने के करीब 10 से 12 दिन में ये इसका जो बीज है वो ग्रो हो जाता है। और उसके बाद फिर इसको लगाने में 20-25 दिन में इसमें आप करीब अपने पोट में या किचन गार्डन में या इसको ग्रो बैग में या आप इसमें जो भी आपके पास कोई 10 से 12 इंच का गमला मिल जाए तो इसमें लगा सकते हैं। इसके लिए हमें कोई बड़ा गमला लेने की ज़रूरत नहीं है, छोटे गमले में भी ये कामयाब हो जाता है, क्योंकि ये एक, एक मौसम का सीजनिंग फूल का प्लांट है, ये लंबे समय चलने वाला नहीं है, इसलिए इसे हम 10 से 12 इंच से 18 इंच तक गमले में आसानी से खूब प्रचुर मात्रा में इससे फूल हम ले सकते हैं। तो बस ये है कि इससे जो है अब दिखाते हैं, ये हो जाते हैं ऐसे, इनमें इसके बीज होते हैं। इसको छाया में सुखा लेंगे और फिर इसको हम छाया में सुखाने के बाद इसको हम बुआई कर सकते हैं। और ये फूल हमें हर जगह मिल जाते हैं, मंदिर के बाहर मिल जाते हैं, फूलों की माला उससे मिल जाते हैं, या आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं, फ्री में ही मिल जाएंगे आपको। फिर ये इसके सीड और सीड ला के आप इसको आप ग्रो कर सकते हैं। बोने का क्या तरीका है इसका, जो बीज है वो हमें इसमें छाया में सुखा के इसको बीज को हम डाल देंगे, ऐसे एक छिड़काव कर देंगे बीज का। उसके बाद आपने या तो वर्मी कंपोस्ट या अगर आपके पास ये कोकोपीट है तो कोकोपीट का इस पर थोड़ा सा आप ये कर दें, इसका छिड़काव कर दें कोकोपीट का, ऐसे छिड़क दें। तो ऐसे कोकोपीट छिड़कने से क्या है कि जो बीज है वो आसानी से ग्रो हो जाता है। और दूसरे इसमें क्या है कि अगर आपने इस पर पानी डालना है, फुहारे से पानी डालें, ये किसी डिब्बे से या इससे पानी नहीं डाल क्योंकि इससे बीज फिर इसका बीज है बहुत ही हल्का होता है, इकट्ठा हो जाता है। तो ऐसे इसका बीज वो बुआई कर सकते हैं और फिर आप ये प्लांट लगा सकते हैं। तो ये प्लांट है, ये ऐसे मैं इसको कल नर्सरी से लेके आया हूँ और ये लगाने का मुझे समय नहीं मिला, तो इसलिए आप इसे एक कोई आपके पास प्लास्टिक का डिब्बा है तो इसमें भी इसमें दो चार पाँच दस दिन के लिए रख सकते हैं। इसमें ला के मैंने रख दिया और रखने के बाद भी अभी ये हरे हैं पूरे और अब इसको मैं इसमें लगाऊंगा। तो ऐसे आप रख सकते हो इसको लाने के बाद। तो ये बीज ऐसे ग्रो कर सकते हैं। और अब ये जो मेरे पास भी छोटा ही ये पॉट है, गमला है, इसी में मैं लगाऊंगा इनको। तो ऐसे इसमें लगाकर आप एक एक प्लांट लगाएं और ऐसे लगा के की है वो इसमें हमें इसमें हमने जो तैयार किया है इसमें वर्मी कंपोस्ट है और पत्तों का खाद है और 50 परसेंट इसमें अपनी गार्डन या खेत की मिट्टी है वो है। तो ऐसे इसमें हम लगा देंगे। लगाने के बाद अगर तेज़ धूप है तो थो इसको थोड़ा तेज़ धूप से एक दो दिन बचाएं। अगर नॉर्मल है तो फिर तो धूप में भी रख सकते हैं, कोई ऐसा वो बात नहीं है। भाई ये पेड़ है, ये बहुत ही आसानी से इसकी कोई ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत नहीं होती। होते काफ़ी इनकी देखभाल होती है, लेकिन गेंदा एक इस प्लांट है marigold, इसकी ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत नहीं है आपको। और इसमें ऐसे लगा के इसमें पानी दे देंगे और फिर ये ग्रो हो जाए, ये आसानी से हो जाएगा। तो ऐसे इसमें अगर धूप तेज़ है तो आपने थोड़ा सा एक दो दिन के लिए धूप से बचाने हैं और फिर इसको आप धूप में रख सकते हैं। और इसके बाद इसको चार से छः घंटे कम से कम धूप मिलनी चाहिए ताकि इसमें अच्छे फूल की मात्रा आ सके। और ज़्यादा फूल लेने के लिए आप इसमें जो मिट्टी है, अच्छी मिट्टी तैयार करोगे, जिसमें वर्मी कंपोस्ट है या गोबरा खाद है या पत्तवा खाद है, ये डालोगे तो इसमें अच्छे फूल आएंगे। और ये जो प्लांट है इनको भी मैं अभी थैलियों में भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास प्लास्टिक की बड़ी है, दस इंची है, तो इसमें भी आप लगा सकते हैं।
और इसमें लगाने के लिए क्या करना है, अगर आपके पास जो गमला है या कंटेनर है उसमें भी होल करना है ताकि ज़्यादा पानी है वो बाहर निकल जाए। और ये जो अगर आपके पास ऐसे पॉलीथीन का बैग है या इसकी प्लास्टिक की थैली है तो इसमें भी आपने ये इसमें दो तीन होल करने हैं। तो ऐसे ये करना है आपने। देंगे एक प्लांट। अगर आपके पास अभी वो नहीं है गमले तो इसको पाँच सात दिन के लिए इसमें रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप छाए में रख दो जहाँ तेज़ धूप न हो और मिलता है आपको लगा सकते हैं। ये आप ये गेंदे के जो प्लांट है या marigold के प्लांट लगा सकते हैं और आप सीड से ही इसकी प्योद तैयार की जाती है। वैसे तो इसकी कलम भी लगा सकते हैं, लेकिन नहीं, सीड से सबसे आसान तरीका लगाने का। तो आप ऐसे नर्सरी से या अपने बीज से आप ला कर इसका ये गेंदे के प्लांट लगा सकते हैं और इसके फूल भी बहुत ही सुंदर होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। इसका सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है हमें टेरेस गार्डन में, किचन गार्डन में या रूफटॉप पर, एक तो इससे दीमक कम लगती है, दूसरा इसमें जो कीट पतंगे हैं वो कम होते हैं, इसमें मच्छर वगैरह दूर भागते हैं इसकी खुशबू से। और इसमें एक और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा है कि इसमें जहाँ आप ये लगाओगे वहाँ प्लांट में फंगस नहीं लगती। तो इसलिए आप किचन गार्डन में, टेरेस गार्डन में या रूफटॉप पर जहाँ भी आपके जगह है थोड़ी बहुत, तो इसमें दो चार प्लांट है गेंदे के या marigold के लगाएंगे तो आपके जो प्लांट है उससे कीड़े से, कीट पतंगों से बचे रहेंगे। दूसरा इसमें आपके फंगस वगैरह नहीं लगेगी, दीमक भी नहीं लगेगी। ये सबसे बड़ा इसका फ़ायदा है। और दूसरी इसका जो फ़ायदा है कि जो आपके अगर फल फ्रूट के या सब्ज़ी के पौधे हैं तो उसके लिए जो मधुमक्खियाँ हैं तो ये आती है। अगर मधुमक्खी आएंगी तो मधुमक्खी आने से क्या है कि फूल की मात्रा है वो ज़्यादा बढ़ेगी। फूल की मात्रा बढ़ने से इसमें फल है, फूल से फल में बदलने में इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा होगी और फल भी आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मिलेंगे। तो ऐसे आप गेंदे के प्लांट लगाए ज़रूर, दो चार प्लांट अवश्य लगाने चाहिए ताकि आपका जो किचन गार्डन है वो सुंदर लगे, फूल भी सुंदर लगता है और उसका बहुत ही इस पर असर होता है ज़मीन में लगाने से पेड़ पौधों की सुरक्षा के लिए। तो ये गेंदे की जानकारी थी। सभी को नमस्कार।